mayawati ने आज संगठनात्मक बैठक की, हमारे साथ में तमाम पदाधिकारी इस वक्त मौजूद है। क्या रही आज बैठक में, क्या कुछ निर्देश दिया गया,
आज माननीय बहन जी ने संगठन के बारे में बात की और आने वाले अभी दस उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव है दस सीट की, उसके लिए बात की।
क्या क्या कहा गया है, किस रणनीति के साथ जाना है, आपको लग रहा है बहुत महत्वपूर्ण है?
हाँ हाँ, माननीय बहन जी का आदेश हुआ है कि हमें हर बूथ की समीक्षा करनी है, संगठन की समीक्षा करनी है और अच्छी तरह से तैयारी करनी है।
संगठन के तमाम लोगों ने और क्या बातों को रखा है कि आपको लग रहा है कि विपक्ष जिस तरीके के नैरेटिव पे चल रहा है?
देखिए, अभी माननीय बहन जी ने भी बताया और आपके चैनल के माध्यम से बताना चाह रहे हैं कि अभी जो विपक्ष में जो संगठन, अभी जो गठबंधन हुआ था, उन्होंने झूठ बोलकर, संविधान के ऊपर झूठ बोलकर और हमारे लोगों को बरगला के काम किया है और ये सब चीज़ जान चुके हैं। तो उसी बारे में माननीय बहन जी ने बताया कि हमें सबके बीच में जाना है और ये चीज़ बतानी है कि संविधान के सबसे ज़्यादा दो तो विरोधी यही है, तो इन्हें झूठ बोल के जो भी इन्होंने हमारे आदमी को बरगलाया तो उनको समझाने का काम करने का।
चौपाले भी करेंगे आप लोग, गांव में जाएंगे, किस तरीके का प्रारूप होगा?
बिल्कुल बिल्कुल, अभी अभी हम कल गाजियाबाद पहुंचेंगे, उसके पहुंचने के बाद पूरी जिले की टीम बुलाई जाएगी और हर क्षेत्र में हर बूथ में समीक्षा होगी और चौपालें लगाई जाएंगी।
आप हापुड़ के जिलाध्यक्ष भी हैं, आ, ये बताइए कितना महत्वपूर्ण है और क्या-क्या बातों पर मुख्यतः फोकस है?
माननीय बहन जी ने हम बहुत महत्वपूर्ण बातें बताई हैं संगठन को लेके। संगठन हमेशा, माननीय बहन जी हमेशा संगठन पर विशेष फोकस रखती है और आपकी माननीय बहन जी ने कहा है कि संगठन को जित थोड़ा बहुत जो कमियां हैं, जो नीचे का उसको दुरुस्त रखें। उपचुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है क्योंकि मेरठ मंडल में एक ही सीट आ रही है गाजियाबाद, वहाँ पर हमें पूरी तैयारी के साथ संगठन के जो लोग हैं वहाँ जिस जिसकी ड्यूटी है वहाँ उसको हमें काम करना है और पार्टी के जितने भी संगठन को लेकर माननीय बहन जी ने जो आदेश दिए उस पर मैं काम करना।
वन नेशन वन इलेक्शन पर सकारात्मक रुख है, लेकिन उसके लिए क्या कहा गया?
माननीय बहन जी ने कहा कि हम इसके लिए तैयार हैं और माननीय बहन जी ने कल अपने ट्वीट में भी बोल दिया है क्योंकि इसमें जो माननीय बहन जी ने ट्वीट किया वो माननीय बहन जी ने उसी को दोहराया।
आपको लगता है उपचुनाव पार्टी की साख का सवाल है, बहुत स्थिति आप ज़्यादा अच्छी नहीं हो रही है पार्टी की पिछले चुनाव में?
नहीं, अब की बार संगठन बहुत अच्छे से काम कर रहा है, पहले भी किया था और अब की बार बहुत अच्छे रिजल्ट बहुजन समाज पार्टी की तरफ से आने की उम्मीद है।
तमाम विषयों को लेकर के बैठक की गई है, तमाम पदाधिकारी हैं वो एक एक करके सामने आ रहे हैं और महत्वपूर्ण तरीके से इस बैठक को किया गया है जिसका उद्देश्य है किस तरीके से पार्टी के संगठन को मजबूत किया जाए। क्या क्या बैठक में कहा गया, क्या महत्वपूर्ण बातें रही आज?
आप साहब बताएं।
बहुजन समाज पार्टी के संगठन की बैठक थी।
आप बताइए क्या महत्वपूर्ण?
हम सबके नेता आदरणीय बहन कुमारी mayawati जी का निर्देश हुआ है, दसों सीटों पर मजबूती से बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ेगी और जीतने का काम करेगी।
बैठक में विधानसभा जो आम चुनाव होने को है उस पर भी जो है जैसे ही डेट आ जाती है हम लोग पूरा जो है संबंधित मंडल के लोग वहाँ मिल कर के चुनाव जिताने का काम करेंगे।
उपचुनाव को ही लेकर आदरणीय बहन कुमारी mayawati जी का निर्देश हुआ है, मजबूती के साथ बहुजन समाज पार्टी जमीनी स्तर पर काम कर रही है। संगठन हर स्तर पर मजबूत किया जा रहा है और बहुजन समाज पार्टी दसियों की दसियों सीट जीतने का
सांगठनिक तौर पर अगर समझा जाए तो कितना महत्वपूर्ण है इस बैठक में, क्योंकि तमाम पदाधिकारी छोटे बड़े सभी लोग आज मौजूद थे।
बहुजन समाज पार्टी जमीनी स्तर पर सेक्टर और बूथ की कमेटी और विधानसभा कमेटी कमेटी मजबूत कर रही है और हम सबकी नेता आदरणीय बहन कुमारी mayawati जी का निर्देश हुआ है कि मजबूती से चुनाव लड़ना है और जीतना भी है। तो बहुजन समाज पार्टी जो है दसियों सीट जो है मजबूती के साथ लड़ेगी।
एक चिंता ये भी है ना, जो जो दलित वोट था, अति पिछड़ा वोट था, वो तो इंडिया अलायंस में जा रहा है, तो उसको कैसे इंटैक्ट करेंगे?
जो बहुरूपीय लोग निकले थे, जो संविधान बचाने की बात कर रहे थे, अब जनता जान चुकी है कि अभी जब आरक्षण का मुद्दा आया तो जो बहुरूपीय लोग थे, जो संविधान बचाने की बात कर रहे थे, वो लोग आरक्षण के मुद्दे पर कुछ बोल नहीं पाए और केवल बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय बहन कुमारी mayawati जी का निर्देश हुआ, पूरे देश में प्रत्येक जिले में जो है बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं ने धरना प्रदर्शन के माध्यम से डीएम महोदय को ज्ञापन देने का काम किया और आज आरक्षण को बचाने के लिए हम सबकी नेता आदरणीय बहन कुमारी mayawati जी मजबूती के साथ खड़ी हैं।
सभी सभी उपचुनाव की सीटों पर बीएसपी लड़ेगी, पूरी तैयारी करने की बात कही गई।
पूरी तैयारी मजबूती से बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ेगी।
और किस खेमे में रहना है, आप अकेले ही चलना है जैसे कहा गया?
बहुजन समाज पार्टी 2007 की तरह पूर्ण बहुमत की जिस तरह 2007 में हम लोगों की सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय के तहत सर्व समाज को हम लोगों ने जोड़ करके सरकार बनाने का काम किया था, उसी तरह बहुजन समाज पार्टी फिर चुनाव लड़ेगी।
बिल्कुल, तो साफ तौर पर कहीं ना कहीं पूरी तैयारी है और बीएसपी की इस बड़ी बैठक में mayawati ने तमाम विषयों को सामने रखा है, उपचुनाव की तैयारी की बात की और इसी के साथ ही साथ इस बैठक में इस बात को भी रखा गया कि अपने लोगों को, अपने समाज के विषयों को कैसे आगे ले जाते हुए इस पूरे तौर पर अगर देखा जाए तो आगे बढ़ना है। और इन सब विषयों के साथ आज की ये बैठक mayawati ने अपने प्रदेश के कार्यालय में ली है। लखनऊ से कैमरामैन रोहित के साथ अभिषेक मिश्रा, aaj tak.